नमस्कार मित्रो, नमो नमाहा, नमो नमाहा, मित्रो, इस खक्षा-खक्ष में, इस क्लास्रूम में सभी का स्वागत है, क्या पढ़ाने जा रहा हूं इस खक्षा में मैं वो समझा दूँ, मित्रो हम सभी हैं अध्यापक, जिया हमें इस समय अध्यापकों को पढ़ा रहा हूं और अध्यापक को करवाना होगा सिक्षन कार्य अध्यापक को क्या करवाना होगा सिक्षन कार्य यानि सिक्षक को सिक्षन कार्य करवाना होगा और सिक्षन के कुछ रूल्स होते हैं और रूल्स को संस्क्रित में कहते हैं सुत्राणी यानि कि सिक्षण के सुत्र की बात कर रहे हैं सिक्षण के टूल्स हमने सिद्धान्थ भी पढ़े किसके सिद्धान्थ पढ़े सिक्षण के सिद्धान्थ पढ़े क्लिए रहे हैं अब हम क्या पढ़ने वाले हैं सिक्षण के सुत्र चलिए देखते हैं सुत्र कैसे क्या होता है ये सुत्र आज या समझाता हूँ आपको अब तक यदि नहीं भी समझ में आया और जाता भी है तो भी समझने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि हम प्राणी हैं मानव हैं हर बार हमारा दिमाग हर उस पूरानी चीज जो याद है उसको अपडेट करना बहुत जरूरी है प्रती दिन रुका हुआ पानी और ठैरा हुआ ग्यान बदबू ही मारता है ध्यान अखिएगा ठैरा हुआ तो पानी और ठैरा हुआ ग्यान बदवु मारत है, अपडेट से ये, अपडेट करने यहां, कैसे अपडेट करेंगे, देखी यहां मैंने जो लिखा है, मैंने क्या लिखा है, मैंने मित्र लिखा है, शिक्षन सुत्रानी, यह शिक्षन सुत्रानी क्या होता है, सिक्षन सुत्र, कि क्या कहा , शिक्षण कारी को प्रभाव साली सरल और सहज बनाने के लिए और विद्यारतियों को अध्यापन के प्रती जागरुग बनाने के लिए जिस नियम और तकनीक विदी का प्रियोग किया जाता है उसे हम लोग हम सभी सिक्षन सुत्र कहते हैं फिर से इस परिवासा पे ध्यान दीजेगा शिक्षन शुत्र क्या होता है कहां सिक्षन कारी कोन करवाएगा हम लोग अध्यापक आप और मैं सिक्षन कारी करवाने वाले कहां उसे प्रभाव साली बनाना है तो हमारा प्रवा जाएं कि वह वालक स्कूल के बाद जाते समय हमारे पढ़ाये ज्यानगा ही रिपीश्ट खुदी करता जाएं बड़े आननद के साथ जैसे आपने रामसद पढ़ाया उसे गांके पढ़ाया कोई उब श्लो deb descript पढ़ाया आननद ले तो एक पर रूचि आनन्द वान तो मैं फिर देखो क्या हालत होती दूद्जे की को दूद विä है मैं ने प्रेक्टिकल किया तुक्षन्धूरों का मैंने प्रयक्टिकल गिया मैं बताउगा कि बढ़ाऊ गों मैं और वो बताऊनगा कि कैसे आनन्द आया याद रखिए हम इतनों एक ही कक्षा में एक पार्ट पर कर्वन तीन से अधिक तो सिध्धानत का प्रियोग होता है और कम से कम तीन से अधिक सिक्षन सुत्रों का प्रियोग होता है मैं प्राइमेरी कक्षा में बढ़ा रहा था उन दिनो छोटे बालक थे कक्षा 6, 7, 8 के मैंने राम शब्द को गाया और गा करके सुत्य राम शब्द एक ऐसा शब्द रूप है जिसे बर्सों से हम गातों रहें लेकिन बालक के याद नहीं होता सोटी कक्षा थी मैंने प्रियोग किया कैसे किया आप भी कीजिएगा मैंने राम सब्द को गाया मैं इसलिए अपने पर बता रहा हूं क्योंकि मैं कोई महान नहीं हूं लेकिन मैं अध्यापक जुरूर हूं मुझे अपना अध्यापन कार्य जो है वह प्रभावसारी बनाना है मेरा काम इतना ही है कैसे गाया उस पे आ जाओ के प्राथ मी क्रक्षा थी छोटे-छोटे बत्चे बेठें क्रक्षा छैसाथ आठके रामशब्सद गार रहा था है रामे रामव रामाह प्रतिमा ओय होए राममे रामव रामाने द्वितिया रामेन रामाभ्याम रामाई त्रतिया ओहो मैंने तो तीश्री लाइन गई थी और वो जो बालक जो बैठे थे उनके कान खड़े हुए कि गाना है कोई जब मैंने पूरा गाया मुझे उमीद नहीं थी कि जो बालक है जो बालक है वो छुट्टिया इंटर्वेल के बाद इस तरह से गाएगा मैंने छुटी जब बच्चों की हुई और मैंने जब रस्टे में जा रहा था पैदर ही जा रहा था तो एक बालक बढ़ा ही जबरतस वो बालक कर रहे थे मैं वो बताता हूं एक दूसरी को क्या कर रहे थे रा मेह रा माँ रा महा प्रतिमा मैंने यूँ तो पढ़ा है नहीं इसको और देखी वलक कर क्या से रहा है तीनों काम कर दिया जब मैंने एक अक्षा नाइन टेंथ में पढ़ाया मैं उसकी बात करता हूं 910 फीट टी उसदीन किलास और 1112 फी थी मेरे हात में उस किलास में जब मैयने एक संस्क्रुब में गीत गाया यजी हर कि गाया जो उस अवस्था वाला है और यह गीत था उस समय वूं गीत आया इंथा नाम है उसका वो हरियना के गाना के एक घृत्स है तरी आंख्या हो योकात ज ल जी हाँ तरी आख्या को यूकाज़ सब स्क जार estásWhy यह जो गीत था यह मैंने उसकी शोरवस्था के क्लास में संस्कृत में गा दिया तावे ने त्रेयोकन जैलम मैंने शंस्कृत में गाया इसको भाई सब देखने लाएक मिली भाई का कक्षा जब छूट के गया वह बालक बच्चों ने कर्वन तीन बार तो मुझसे गवाया मैं कभी भी अपनी क्लास में जाते समय अपना नाम नहीं बताता क्योंकि बालक खुद पूछ लेगा यदि आपकी क्लास में उसे आनन्द आया तो जाते समय ही बच्चों ने पूछा सर आपका नाम क्या है और याद रखिएगा जिस क्लास को में बालक आप से अपका नाम पूछने लग जाएं कब आपके बढ़ाने के बाद समझ लेना उस क्लास में अधिकांस बालक को आपकी बाते समझ में आ गई है नहीं तो कोई किसी का यूही नाम नहीं पूछता जब मैंने कॉलेज में बढ़ाया मैं आज अपनी प्रसंसा नहीं कर रहा हूं मैं आपको बता रहा हूं कि इनका प्रियोग मैंने किया मैंने किया इनका प्रियोग जिसका प्रिणाम क्या निकला मैं वो बता रहा हूं college girls and boys college दहा उस college में जब मैंने इन सिद्धान्तों का प्रियोग किया इन सुत्रों का प्रियोग किया और वहां पर जब मैंने अभिग्यान शाकुंतलम की स्लोग सुनाये हुने और उनका भावार समझाया तो याद रखी गा किशोर अवस्था का बालक भी है कॉलेज वाला और साथ में एक ऐसी दहलीज पे होता है जहां उसे डीसिजन लेना होता है बचा जूम उठा संस्कृत में संस्कृत में जूम उठा आज उन बालकों की वज़े से ही मैं इस मन्द से आपको पढ़ा रहा हूं उस इंट्रेस्ट की वज़े से ही पढ़ा रहा हूं मेरे में जो ये योगेत आई हैं उस विश्वास उस बालकों के उस प्रेम की वज़े से है अब याद कर लीजेगा यदि आप में अपने आप में अध्यन कारे में विश्वास जगाना है तो मित्रों याद रख लीजेगा इनका प्रियोग कक्षा कक्ष में तो करना होगा कैसे मित्रों यहाँ पर जो मैंने कहा जागरुक बनाने के लिए आपको इनका प्रियोग किया पहला सुत्र क्या है ग्यात से अग्यात की और क्यातात अज्ञातम प्रती अब सुची सोनिये इसमें है क्या वो भी सुनिये बालक को मैंने क्या गाना सुनाया था तेरी आख्यां को योकाजल यह उसे ग्यात था और फिर क्या सुनाया उसको संस्कृत में मिंटों में याद हो गया पूरा का पूरा गाना और वो भी का मैंने प्रियोग किया चोटी कक्षाओं में आप उसकी स्थानिय भासा में गाओ और फिर उसे संस्कृत में ले आओ उस गाने को गाते गाते आनंधी कुछ और आ जाएगा दूसरा सरलात कठिनम प्रति व्यागरण का ज्यान आप दे रहे हो सरलता से जाओ और फिर उसको नियमों में ले आओ सरल से कठिन अगला स्थुल से सुक्षम की और सुत्र सुक्षम उधान स्थुल इसका प्रियोग करो कैसे करोगे मैं बता रहा हूँ पूर्णात अंसम्प्रति विशलेशन विदी का प्रियोग भी करना होता है उसमें ये विशेश काम आता है पार्ट को थोड़ सा पढ़ाओ जब पार्ट आदा चैप्टर हो जाए एक चैप्टर पूरा हो जाए फिर उसका आप अर्थ बताओ या लाइन पूरी हो जाए उसके बाद में उसका अर्थ बताओ इक सेंटंस बूरा हो जा उसके बाद में उसकी मेनिग मताओ देखो अनन्द आ जाएगा इस शुद्रगा प्रियोग किया तो कहा विषलेशनां से सनसनेशन की और इस सक्षन शुत्रगाभी हम प्रियोग कख़ा कख़़् में करें उधान से नियम की और व्यागन सिक्षण में विशेश रूप से इसका प्रियोग करें विशिष से सामान्य की और विशिष्टात सामान्यम प्रती ए निस्यात निस्चितम प्रती प्रियोग करें हम इनका और भी हैं नियमात उधानम प्रती नियम से उधान की और, अनुभवात तरकम प्रती, अनुभव से तरकी की और, मनोवेज्ञानी क्रमात तारकी क्रमं प्रती, मनोवेज्ञानी क्रम से तारकी क्रम की और, तो मित्रों यदी हम इन सुत्रों का यदी अपने पढ़ाने के कारेकरम में, सिक्षन कारे में, पठन कारे में यदी प्रियो करें, तो सिक्षन कारे बहुत शांदार हो जाता है, अब मैं एक-एक सिक्षन सुत्र पर बात करूँगा, सिक्षन सुत्र है पहला ग्यात से अग्यात की ओर ग्यात से अग्यात की ओर चलिए अब बात करते हैं क्या है ये इस सिक्षन सुत्र का प्रियोग बालक के पूर ग्यान से प्रारंब होकर नवीन ग्यान की प्राप्ति तक होता है याद कीजिएगा इस शिक्षिक्ण शुत्र का कहां प्रियो करते हो आप प्रस्थावना कोसल में प्रस्थावना बनाते हो तब जी हाँ प्रस्थावना बनाते समय आप बालक से करिवन चार प्रस्थन वो पूछते हो जो उसे आते है और पांचमा प्रस्थन इसलिए कठिन बनाते हो ताकि आप पाठ पे आ जाओ क्योंकि नवीन ग्यान देना है पूर ग्यान्था से शुरू किया और नवीन ग्यान जो आज पढ़ाने वाले हो इस सुत्र का प्रियोकर रहे हो यह सिक्षन सुत्र प्रस्थावना कोशल का प्रमुख सुत्र है ये शुत्र कहा का प्रमुक्षुत्र है? प्रस्थावना कोशल का नवीन ग्यान के लिए बालकों को पहले वह ग्यान दिया जाता है जिसे वे पहले से जानते हैं इस पूर ग्यान से नवीन ग्यान को जोड़ा जाता है पहले से जानते हैं और नवीन ज्ञान को जोड दिया जाता है कैसे प्रशन है न कैसे मितनों आप कोई भी पाट पड़ा रहे हो कोई साब भी जो कि संस्कृत की पाठ्थे पुस्तक में हो चाहिए कक्षा 6 से लेकर कि 12 ग्लास तक में किसी में भी हो कई न कई उसका पूरु ज्ञान बालक को है वो किसी चीज का भी हो आपको वहीं से ही स्टार्ट करना होगा और ये जब प्रारम किया जाता है तो नवीन ज्ञान स्वत्य ही आ जाता है सरल से कठिन के प्रती इस सिक्षन के अंतर गत सर प्रत्थम सरल एवं ग्यात शब्दों और वाक्यों को पढ़ा कर कठिन एवं ग्यात शब्दों एवं वाक्यों की ओर ले जाया जाता है से बाल के है से बाल का अस्ति यह लो भाईया यहां तक ठीक है से बाल के अस्ति वे बाल के जानता था बाल के अब आगे बढ़ जाओ बाल के है विद्यालयम गच्छती वे बालक है और बालक कहां जा रहा है सरल जानता था कठिन की और ले आया हूं सरल से कठिन की और सुननों कहां काम आ रहे हैं अलंकार पढ़ाने से पूर्व चंदों का उचित प्रकार से सिखाया जाता है मैंने हमेशा आपको याद कीजिएगा जब भी अलंकार और चंदों की class शुरू करी मैं विशे रूप से चंद की जब सुरू करी मैंने आपको साब सब्सक्राइव में कहा जिसे चंद गाना आता है जिसे चंद का गाना जब तक गाना नहीं आएगा तब तक अलंकार नहीं हो सकता पहले ज्ञान किसका दूँ चंद का अलंकार का पहले नहीं दिया जा सकता पहले गा के दिखाओ फिर उसमें से बताओ कि कौन से सब्दों से यहां अलंकार हुआ है पहले इसमें चंद बताओ चंद बताने के बाद बताओ इसी रही अलंकार का सिक्षन सुत्र सरल से कठिन कियो ये बाद अलंकार पढ़ाया जाता है अब आजाओ, राम शब्द सिखाने के बाद ही भूब्रत जैसे पुलिंग शब्द सिखाए जाते हैं, जहाँ पुलिंग में पहले राम शब्द सिखाओ उस बालक को, राम है राम आव राम प्रथमा फ़ले शिखाओ, और उसके बाद भूब्रत भूब्रत अबूब्रत अब्रत हelles द्यूतिया भूबूब्रत भ्याम भूब्रत सभी इत्रितिया वो सिखाओ सरल से कठिन की ओर द्यानक न उधान भी दे रहाँ बूल बच्छेयों एक्जाम में पूछ ले तो बता देना करत्री एवं कर्म वाच्चे सिखाने के बाद ही भाव वाच्चे का प्रियोग सिखाना चाहिए सरल से कठिन की ओर भाव वाच्चे तब सिखाना जब उसे कर्त्री वाच्चे और करम वाच्चे आजाए यह तीसरा उधान मैंने तीन तीन उधान दिये हैं सरल से कठिन की ओर शिक्षन सुत्र में यह आपको ध्यान रखना होगा तीसरा श्थुलात शुक्षम प्रती स्थुल उधान शुक्षम सुत्र उधान सदेव स्थुल होता है मैंने पहले ही कहा वाई उधान हमेशा स्थुल तथा नियम सुक्षम ही होता है इस सिक्षन सुत्रगा प्रारम द्रश्य और लिखित सामगरी के प्रदर्शन से ही होता है क्या क्या सामगरी भाई? या तो दिखाओ बच्चे को या लिखित का सामगरी दिखाओ उससे ही प्रारम होगा अंत द्रश्य और लिखित सामगरी के नियम से होता है और अंत किस से होगा द्रश्य दिखा करके या फिर लिखित सामगरी से ही इसका समाप्ति भी होगी इस्तुल उधार एवं सामगरी मूर्त अवस्था में होती है फिर शुलिची का उधार मूर्त यनि दिखाई दे देवाले दिखाई दे रहा है मुझे तथा नियम सुक्षम अवं अमूर्त अवस्था में होता है जी हाँ इसमें आपको नियम दिखाना पड़ेगा देव धन आलए अब नियम बताओ ए धन ए बराबर आ दीर्ग संधी आते हैं इस सिक्षन सुत्र को मूर्थ से अमूर्थ की और भी कहा गया मूर्ताद अमूर्तम प्रती किसको इस तूल से सुक्षम की और इस तूलाद सुक्षम प्रती सिक्षन सुत्र को ही मूर्ताद अमूर्तम प्रती कहा गया पूनात अन्संप्रति अरे बैया यहां पर एक विधी का नाम और लिख दो ताकि ध्यान रहे आपको मित्रों इस विधी का एक नाम और इस शिक्षन शुत्र का एक नाम और भी है संसलेशन से विशलेशन की और पूनात अन्संप्रति संस्कत सिक्षन में व्याकरण एवं कथा सिक्षन यह प्रसंतों पूछा और गया कि संस्कत सिक्षन में व्याकरण और कथा सिक्षन के लिए महत्वपून सुत्र कौन सा है सुत्र कौन सा है पूनात अन्संप्रति इस सिक्षन सुत्र में संपून अंस या पाठ को पढ़ाने के बाद सुन लेना पेरग्राफ जब पूरा पढ़ा दो या लाइन पूरी पढ़ा दो उसके बाद उसके छोटे-छोटे अंसों से समझाना चाहिए इसलिए कहा गया इस सुत्र का आधार गैस्टांटवाद है गैस्टांटवाद भी कहता है कि आप किसी चीज को पहले पूरा बोलो तो सही फिर उसको सीज़े समझाओ और गेस्टांट वादी यही कहते हैं गेस्टांट वाद ध्यान कीगा पूनाथ अंसम प्रती की बात कर रहा है अगला सुनना अभी तो गया था संसलेशन से विष्शलेशन यानि की पून सेंस्क की और अब आगे है सिक्षन सुत्र विष्शलेशनातमद विशलेशनात से संसलेशनम प्रती, कहा इसे समझाओगे क्या, विशलेशन करो और फिर क्या करो, संसलेशन, प्रियोग कहा हो रहा है, संधी में, समास में, प्रत्य में, संधी समास प्रत्य व्याकण में समझाने के लिए इसका प्रियोग होगा, ध्यानक्य का संधी समझाने क के लिए किस सिक्षण सुत्र का प्रियोग होता है पहले क्या करना होगा फिर क्या करना होगा इस सिक्षण सुत्र को अंस से पून की और भी कहा जाता है पहले अंस फिर पून यानिकि अंस सुत्र पून उधान पाट के छोटे छोटे अंसों को पढ़ाने के बाद अंत में निसकर्ष निकाला जाता है इसे अंस से निसकर्ष की और शिक्षण सुत्र भी कहा जाता है पहले ये समझाओ, फिर समझाना इसे, पहले इनको समझाओ, क्या हैं ये तीनों, फिर समझाना इसको, इसलिए कहा, संसलेशन से, संधी, समास, प्रत्य को समझाने का सिक्षन, सुत्र, ध्यान रख लेना भूल मत जीओ, फिर कहोगे कि हम भूल गे, संसलेशन से, विशलेशन से, संसलेशन की ओर, उधान से नियम के प्रती, उधान दो और उसके बाद नियम की और, मित्रों इसका प्रियोग सबसे ज़्यादा व्याकरण में किया जाता है, सबसे ज़्यादा व्यागण सिक्षण में और व्यागण सिक्षण में भी सबसे ज़्यादा आगमन वीदी में क्या किया जाता है क्या कहा इस सिक्षण सुत्र में प्रतम उधान प्रस्तुत करना होगा सबसे पहले आपको धान देना होगा और अंत में नियम बताने होगे पहले उधान दो मैंने नीज़े दे रखा है इस सिक्षन सुत्र व्याकण सिक्षन में आगबन विदी का प्रमुक सुत्र है प्रात्मी कक्षाओं में आगबन विदी सर्वस्रेष्ट व्यागन की विदी कहलाई कैसे मैंने उधान रखे पहले देखी कह उधान देवाले देवेश्वर्यम और गंगोद गंपहले मैंने उधान रखे अर्थाथ साफ किया मैंने उधान दिया फिर मैंने प्रक्रिया से इसे तोड़ा और अंत में जा करके मैंने नियमों का स्थापन किया कि भाईया यहां पर ए और ए बराबर आ दीर्ख हो गया यहां और ए भलाबर व्रद्धी हो गई यहां पर आ उरू मिल करके गुण हो गया है गुण हो गया है इसी प्रकार हमारे पर विशिष्टात सामान्यम प्रती इस सिक्षन सुत्र में विशिष्ट उधारण सर प्रथम दिये जाते हैं यह विशिष्ट उधारण क्या होते हैं वो भी ध्यान कर लेना प्रस्तूत करो औ और अंद में नियम होगा कि द्वारा सामाने निसकर्ष में पहुंचो देखी मैंने उधान यहां लिखे हैं समझाने के रिए कि विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् सामान्य नियम क्या है इसका सुत्र हमेशा सामान्य होता है और फिर आपने बताये कि इसमें संदी कौन सी है परसेवण इसी प्रकार शब्स है अपवर्ग अपवरिक शब्स है यह अपने आम में वीशी शुधान है जिसका अपवर्ग का व्याकण में अर्थ क्या है अपवर्ग कहां व्याकण में अर्थ क्या है व्याकण में तो अर्थ है ज्ञान प्राप्ति वहीं पर साहित्य में क्या है मौक्ष प्राप्ति लेकिन इसका यदि हम देखें तो यहां पर दिखाई दे रहा है कि सामाने निमयम अपवर्गे तृतिया सुत्र इसका ध्यान रखो कहां हम क्या काम कर रहे हैं विशिष उद्धाण अब निश्चित से निश्चित की ओर कहा इसमें क्या है इस सुत्र का प्रीयोग प्रारंबी कक्षाओं के पठ्ठे क्रमपे किया जाता है यह प्रारंबिक कख्षाओं में आता है कहा बालक की प्रारंबिक अवस्था में ग्यान स्पस्ट और निश्चित होता है द्या नखो बालक का प्रारंबिक कख्षाओं में ग्यान साफ नहीं होता स्पस्ट नहीं होता है अध्यापक वनमाला और छोटे शब्दों का इसका प्रात्मी कक्षा में प्रियोग होगा इसी प्रकार आप देखें अगला नियमात उध्धानम प्रती यह नियम से उध्धान की और जा रहा है यानि कि उध्धान के उध्धान से नियम की और बिल्कुल विप्रीत इस सिक्षन सुत्र में क्या करना होगा पहले नियम किस वीदी में बाई च्लियर करो निगवन वीदी में कैसे शुत्र देखो सुट्र देखो और देखो इको यंची अकह सेभंदिरिक और अधगुणे और उधान क्या है सुध्य उपास से देत्यारी और गंगोद्गम मित्रों ऐसी उधानों को हमें हमेशा प्रियोग में लान अगला मित्रों मेरे पास है अनुभव और तरक अनुभवात तरकम प्रति क्यों कि मित्रों हमारे 11 हो चुके और 11 शुत्र बहुत होते हैं बालक अपने पूर्व अनुभवों बालक पहले से बहुत सारा अनुभव जानता है वो भी गेट खोल खोल के देखता है ठीक उसके अ यह मनोविज्ञानिक क्रम से और तारकी क्रम के प्रति कहा जाता है कैसे कि चारों कोशलों का क्रम मनोविज्ञानिक क्रम है तथा चात्र इस्तरानुशार विशय वस्तु का विवस्थित क्रम तारकी क्रम होता है ध्याना कियेगा चारों कोशल जो है वो कैसे होता है मनोवि लेकिन विश्यवस्तू का विवस्थित क्रम क्या होता है तार की क्रम कैसे मित्रों प्राथमिक अक्षा में जो भी हम पढ़ाते हैं वह मनोविज्यानिक क्रम से पढ़ाते हैं लेकिन जब वह बच्चा बड़ी कक्षाओं में आ जाता है तो वही मनोविज्यानिक क्रम किसमें मरल जाता है तार की क्रम में इसलिए ग्यान को क्या कहा जाता है नीचे से उपर की और नीचे से उपर की और और मित्रों ये आपके ग्यारा क्या है शिक्षन सुत्र हैं इनका प्रियोग हमें कक्षा कक्ष में हर हालत में करना है ठीक है देड़ों सुपकामनाओं के साथ जैज कर दो